आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे आज किस वीडियो में हम वार्सिक मुल्यान के निवरकशीर 2021-22 कक्षा साथवी विश्य अंग्रे जी खंड़ का पूरा कंप्रिट सॉलुशन देखने वाले तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दिजेगा इसके अलावा चैनल पे जि वीडियो के बीच में आपको बताया गया तो जवीडियो को जब देख लीजेगा चली पहला प्रिशन देख लेते किस प्रकार से आपको यहां से वरकशीत पर कारे रहे करना है कि मल्टिपल चॉइस कोशन इसमें दिये गये हैं यारे बहु विकल्पी प्रेशने के लिए इसमें आपको प्रशनों को हल करना है इसमें कुछ-कुछ में आपको विकल्प नहीं भी देऊंगे तो भी आप इसको हल कर सकते और ध्यान से पैसेज को समझना क्यूकि आपको समझना जरूरी अकल के पेपर के लिए बहुत कामाएंगा तो यहां पर आपको सबसे पहले प athletes come from all countries and take part in the games जितने एथिलेट है मतलब जो समें भाग ले तो इनको एथलेट कहा जाता है ठीक है याने कोई भी स्पोर्ट से जुड़ा हो सकता है वो सभी देशों से इसमें भाग लेते हैं यहां बहुत सारी जो है जो है दोड़ ओर जो रेस होती वह और बहुत सारे गेम कोपटिशन एक्जाम यह ओलंपिक का हिस्सा है ठीक है वी इन इंडिया और प्रावड अवर होकी हम इस पर में प्रिय खेले राष्टी खेले वह होकी है मैं इस अपर क्या घर्व हैं वी हैड been the Olympic champion in hockey till 1960 हम क्या रहते है Olympic champion hockey कि कब 1960 में रहते है ठीक है we lost the championship in Rome in 1960 ठीक है तो यहां पर क्या हुआ lost the championship in Rome हमने रोम में जो 1960 में होई थी ना वो championship क्या हुई थी हमारी lost होगी थी यानि हार गयते but we won it back in Tokyo in 1964 but हमने क्या करा हमने कब जिती ट्रोफी 1964 में यहां पर जापान के टोकियो में हमने जित दर्जकी इंडियस अर अमूंग लाग देश उसमें पूरे दुनिया में सबसे अच्छे प्लेयर्स बेस्ट प्लेयर्स होकी के इंडियां स्किल्फूल देन मोस्ट अधर्स हमारे जो देश के खिलाड़ी उनमें अधर देशों की तुलना में बहुत चादा उनमें क्या है खेलने की जजबा चमता स्कील ठीक है दो ओलम्पीक विक्तिस ऑप अवर प्लेयर्स हैव ब्राव अच्छी गर्व की बात है कि हमारे देश से बिलॉंग करते होकी चेंपियंस इंद लास्ट ओलम्पिक ब्लेड एट एथेंस टुटाउजन फूर्ट यहां पर दोजाद चार मेहां पर की आयोजित हुए थी ऑस्ट्रिया और मैंस होकी और उनाइटे स्टेट्स ऑफ अमेरिकन इन वुमन्स होकी के बारे में बताया क्य इसलिए दिमाग में बैठा लीजिए समझ लीजिए ओलम्पिक पे पुरा पैसे पुछा गया है ठीक है पहला कोश्चन है अथलेट्स टेक पांट इन ओलम्पिक कम फ्रॉम कहां से आते हैं जो एथलेट्स में भाग लेते में बताया ना पूरे देश और विदेशों से आत यहां पर क्या आजगा और चार सालों के अंतराल में जाता है जैसे में आपको बताया है तो अब शाल के अंतराल में आपको देखने को मिलेगा जैसे 2020 में तो फिर 2024 में होगा फिर अगला कब होगा तो चार-चार साल का ऐसा अंतराल होता है वह लभी गेम्स में आगे आपको समझ वे अगला है वी इन इंडिया आर प्राउड अवर देखिए हम इंडिया में कुन से गेम पर हमें प्राउड फिल है वह होकी क्योंकि हमारा रास्टी खेल है तो आपको पहले कर आपका सी आंसर कोशन नमर 4 आपका इंडिया तो बच्चों यहां पर आपको क्या करना है गूगल पर जाना है तेखिए यहां गूगल पर आप जाएंगे और गूगल पर क्या सर्च करेंगे देखिए आपर पहले से टाइप किया गया है बोड जानकारी वार्सिक पेपर 2022 आप यहां पर सर पर दूनिया की तुलना में तो हमारे देश में स्किल्फूल है होकी मों और होकी में इंडिया का जल्बा बहुत बरकरार ठीक है तो यहां पर आपका आजाएगा ऑप्शन नमबर ए सही उत्तर स्किल्फूल ठीक है आपको समझ आगया होगा कोशन नमर 5 पाचवा है इंडि इंडियों में जीते है लेकिन हा रहे थे हम यहां पर 1960 में तो आंसर होका आपको अप्शन नमबर भी आपको मैंने पूरुत्तर बता दिये यहां से लेकर आपको यहां तक पूरुत्तर नोट कर लेना ठीक है लुक एड़ाइजमेंट बिलो देखिए आपको ध्यान से अड इंकरेज देंट राइट फॉर्ड़ कुछ बच्चे जो होते हैं जिन में बहुत सी प्रतिवा चुपी होती है जैसे वह पोयम्स लिखते हैं कविता लिखते हैं तो मैगजीन में उनके लिए हां पर बताएगा फिर की नाम से आयुद किया गया जिसमें माय पेज एक्सक्र इसमें बहुत सारी चीज़े बताई गई है तो हमें यहां पर देहान रखना है जो यहां पर है यह मैगजीन किस प्रकार से वह बताना है बताई गई है यह पहला कोशन हमें मैगजीन में बच्चों के जो मैगजीन है चिल्रन मैगजीन उसके बारे में बताया गया तो यहा चापा है जो लिखी है कविता है वगेर उनको चापने का मौका मिलेगा तो उत्तर नंबर सी होगा समझ के जाएगा तो आपको याद करने की जुरत नहीं पड़ेगा इसलिए हर को समझने की कोशिश करें प्रेशन के मंग साथ है देरा सम पेजे से इन फिर की एक्सक्लूजीवली फॉर डेश बाइद चिल्रन ठीके कितने यहां पर क्या दिया गया है जो छे महने के लिए आपर मैंने आपको बता है देरा सम पेजे सिन फिर की एक्सक्लूजीवली इसमें कुछ आर्टीकल्स है ठीके जो बच्चों की द्वारा बनाए गया तो बी पर बनाए उसमें बच्चों की जाएगी तो कौन रह सकता तो डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही है बाइग गेटिंग पब्लिश्ट और फिर की तो डी नंबर का उप्शन आपको लगाना तो नमबर नववा देख लेते हैं आपको समझ में आ गया वह वह उन बच्चो को फ्री में दी जाएगे जिनके अर्टिकल पब्लिश होगे फिर की में ठीक है नवा है अर्टिकल रिटन बाइ चिल्डरन गेट पब्लिश्ट और माइपेज तो माइपेज नाम के जो एक एक पेज बना है उसमें बच्चों के आएंगे तो विच इस दा करेक्ट कोश्च फॉरड़ अबाव स्टेटमेंट इसकी लिए कौन सा कोश्चन सब्सक्राइब है और टो के से बनाएंगे तो क्या पूप्लिश होंगा माइपेज के लिखेंगे तो वी नबर्ड पा उप्शन आपका सबागा तो आपने अच्छे से लिख लिए ख लिए होंगे तो घो यह इसके बाद यहां पर आपको अगला प्रिशन है चूज दो ऑपोजिट वर्ट फोर दे सेंड फ्रॉम दे वर्ट गीवन बिलो तो हम इसका अपोजिट वर्ड लेक दम लिख रहे हैं तो सेंड का हो जाएका रिसीव करना सेंड यहां पर भेजना रिसीव याने प्राप्त करन अपको चूष्च नमर 11 से 20 में आपको क्या देख रहा है आपको शॉट आंसर टाइप जो आपकी बुक से लिए गएं पहला कोशन देखते हैं वेर अर्द अपर आपकी बुक से लिए गएं तो जो बादल है वहां आसमान में कहां पर दिख रहा है इसके अलावे कोशन नम इन को कैसे पता चला कि जो उठ है वो अंदा है यहां पर आपको और भी कोश्चे में प्रकार से पुछे गया है तब तक आप इन को अच्छे से हल करें जितने मैंने आपको आंसर्स बता है ना च्छे से नोड करें तो बच्चों आज कस वीडियो में कक्षा 7 वी अंग्रेज सुन ले नहımızı प्रैइस संवार करना चांटे एफ को वीडियो को बीडि раз aç या फिर गूगल पर जाकर डबन वर्ट जानकर डाट कम सर्च कर लेए कि मिलते हैं से वीडियों वीडियो को लाइक शेर जरू करें अगले वीडियो में आपको पूरे यहां पर पूरे एक में झाल झाल